Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, प्रतिशत के RRB - NTPC में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वही क्वेश्चन लेकर के आया हूं 2016-2017 में, तो आप ये वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, एक कर्मचारी के वेतन में 30% की वृद्धि की गई जिससे उसका वेतन 910 रुपये हो गया। बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन क्या था? बढ़ोतरी होने से पहले उसका जो भी वेतन होगा वो अपने आप में क्या होगा? 100%। ठीक है, 100% होगा। अब पहले क्या होगा दोस्तों? 100%। अब 100% में क्या हुआ है? 30% की बढ़ोतरी। अब 100% में 30% की बढ़ोतरी हुई है तो वो 130% हो गया है। 130% हो गया ना, 130% हो गया और रुपए में कितना हो गया? 910 रुपया हो गया। यानी कि 130% की जो वैल्यू है वो 910 रुपया है, 130% की वैल्यू। लेकिन हमें 100% की पता करनी है, तो कैसे पता करेंगे? इस 910 में इस 130 से डिवाइड कर देंगे और 100% का मान निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। 0 से 0 कट जाएगा, ठीक है, 13 से 91 7 बार में कट जाएगा और 7 का मल्टीप्लाई 100 से कर देंगे तो ये 700 रुपया हो जाएगा। ठीक है, तो बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन क्या था? 700 रुपये था, क्योंकि हमने 100% का मान निकाल लिया 100 से गुना करके, 700 रुपये था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 34 का 15% क्या है? RRB - NTPC 2017 का सवाल। 34 का 15%, 34 का, का का मतलब मल्टीप्लाई 15%, परसेंट का मतलब होता है बटे में 100। अब इसको हम हल करेंगे, यानी कि काट लेते हैं। 5 से कट जाएगा 3 बार में और 5 से ये कट जाएगा 20 बार में, ठीक है, कट गया। अब क्या करेंगे हम, इसको भी कटा लेंगे, 2 से कटा लेता हूं मैं इसको 10 बार में और 2 से इसको कटा लेता हूं 17 बार में। 17 का मल्टीप्लाई कर दूंगा 3 से तो 17 त्रिक का 51 हो जाएगा, बटे में कितना है 10 है, ठीक है 10। अब 10 से डिवाइड करेंगे 51 में तो एक जीरो है तो एक संख्या बाद दशमलव लग जाएगा, यानी कि 5.1। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, 5.1, पहला ऑप्शन सवाल का सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 24 के तीन बट्टे पांचवें का 40% क्या है? देखिएगा, 24 के, के का मतलब मल्टीप्लाई तीन बट्टे पांच का, का का मतलब मल्टीप्लाई 40%, परसेंट का मतलब बटे में 100 क्या है, ये पूछा है। चलिए सबसे पहले मैं 24 का मल्टीप्लाई 3 से कर लूंगा तो ये 72 हो जाएगा, गुण बटे में 5 है, गुने में 40 के बटे में 100 है। अब इसको हम हल करेंगे, कटा लेते हैं सबसे पहले। चलिए अगर मैं इसको कटाऊंगा तो सीधा सीधा देखिएगा, एक जीरो से एक जीरो ये कट जाएगा, कैंसिल हो गया, एक जीरो से एक जीरो, दो दुने का चार कट जाएगा, दो पंजे ये दस हो जाएगा। बहत्तर का गुना दो से करूंगा तो एक सौ चौवालीस, पांच का गुना पांच से करूंगा तो पच्चीस। अब पच्चीस से मुझे कटाना है एक सौ चौवालीस को, तो पच्चीस से पांच बार में एक सौ पच्चीस कट जाएगा। अब पच्चीस पच्चीस से पांच बार में एक सौ पच्चीस कट जाएगा, दस बचेगा। अब पांच दशमलव एक ही ऑप्शन में है, पांच दशमलव, ये मेरा सही जवाब है। आगे काटने की जरूरत है नहीं, क्योंकि एक ही ऑप्शन में पांच के बाद दशमलव है। अगर काटने चाहते हो तो काट सकते हो। ये छह का में पच्चीस से यानी कि उन्नीस बचेगा, उन्नीस में जाएगा नहीं, जीरो लगा देंगे, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे हो जाएगा। तो पच्चीस सत्ते एक सौ पिचहत्तर कटेगा, एक सौ नब्बे में से एक सौ पिचहत्तर कटेगा, पंद्रह बचा, पंद्रह में जीरो लगेगा तो एक सौ पचास, तो पच्चीस से छह बार में एक सौ पचास भी कट जाएगा। ये आपके सवाल का सही जवाब है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल, दो सौ में पिचानवे को प्रतिशत में बदलें। देखिएगा, इस पिचानवे को हमें दो सौ में से पिचानवे का जो नंबर है, दो सौ में से पिचानवे का, इसे प्रतिशत में बदलना है। अब प्रतिशत में आपको कोई भी चीज बदलनी हो, चाहे वो लोहा हो, प्लास्टिक हो, कोई भी चीज क्यों ना हो, कोई संख्या ही क्यों ना हो, प्लास्टिक हो, पेपर हो, कुछ भी हो, प्रतिशत में जब बदलोगे तो सौ से गुना करोगे, याद रखना। ठीक है, अब सौ से दो सौ कट जाएगा ये दो बार में, ठीक है, और दो से पिचानवे को कटाएंगे तो दो चौके आठ, एक बचेगा पंद्रह, दो सत्ते चौदह, एक बचेगा नहीं जाएगा, दस में दस हो जाएगा, दो पंजे दस, सैंतालीस दशमलव पांच बी ऑप्शन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। प्रश्न है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? दो हज़ार सोलह का एनटीपीसी का सवाल। प्रश्न चिन्ह आपका ये रहा, प्रतिशत का साइन है, ऑफ चालीस बराबर एक दशमलव बीस। देखिएगा, प्रश्न चिन्ह का स्थान है, मैं लिख लूंगा। प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, ऑफ का मतलब होता है का, यानी कि इसका जो साइन होता है गुने का साइन होता है, तो मैं यहां गुना ले लेता हूं। ठीक है, ऑफ नहीं लिखता, मैं डायरेक्ट गुना लिख लेता हूं। फिर चालीस हो गया, बराबर में एक दशमलव बीस है, यही तो है। चलिएगा, अब इसको हम जब सरल करेंगे तो यहां से सबसे पहले मैं दशमलव को हटाता हूं, तो दशमलव के स्थान पे क्या आ जाएगा वन, और दशमलव का दो संख्या है तो दो जीरो आ जाएंगे। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब आपको इतना क्लियर हो गया तो एक चीज अच्छे से पता होगी कि यहां पे देखो ये जो सौ है इस सौ से कैंसिल हो जाएगा, बराबर में आमने सामने संख्या कट जाती है, चाहे वो ऊपर ऊपर हो चाहे वो नीचे नीचे हो, तो सौ से ये सौ कैंसिल हो जाएगा। अब प्रश्न चिन्ह का साइन, फिर गुने का साइन, फिर चालीस बराबर में एक सौ बीस, यही तो है, यही दिया गया। चलिए अब इसको हम डायरेक्ट कटा लेते हैं। चालीस से एक सौ बीस तीन बार में कट जाएगा, ये मेरा इधर क्वेश्चन मार्क, बीच में बराबर बराबर के इधर तीन, तो क्वेश्चन मार्क की जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, वो तीन आ जाएगी। मतलब पहला ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक टीम 45 खेल जीतती है जो खेले गए खेलों का 60% था, टीम ने कितने खेल खेले? देखिएगा 60% खेले, प्रतिशत में कितने खेले 60, और उसमें से जीती कितनी 45, यानी कि 60% की जो वैल्यू है वो 45 है। कितने भी खेल खेले वो नहीं पता, लेकिन हमें इतना पता है कि 45 खेल जीतती है टीम, जो खेले गए खेलों का 60 पर जितने भी खेल खेले गए उसका 60% था, तो 60% की वैल्यू 45 है, तो 1% की वैल्यू क्या होगी, 45 60 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगी आपके पास पंद्रह त्रिक का पैंतालीस, पंद्रह चौकी साठ, तीन बट्टे चार, एक परसेंट की वैल्यू तीन बट्टे चार। आपको चाहिए कितने खेल खेले, जो भी खेल खेले होंगे अपने आप में वो कितने होंगे, सौ परसेंट होंगे, तो हमें सौ परसेंट का मान निकाल लेना है। कैसे निकालेंगे भैया, एक परसेंट की वैल्यू तीन बट्टे चार, तो सौ परसेंट का मान निकालने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए चार से सौ कट जाएगा पच्चीस बार में, तीन का गुना पच्चीस से होगा तो ये हो जाएगा पिचहत्तर। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पिचहत्तर। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखेंगे अगला सवाल। प्रश्न है, ये भी एनटीपीसी 2016 का पूछा गया और ये बहुत ही अच्छा सवाल है क्योंकि हर बार इस तरीके का प्रश्न रिपीट होता है। मुकेश शर्ट पर 30 परसेंट, पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट के अनुसार छूट पाता है, एकल बराबर छूट ज्ञात कीजिए। यानी कि एक शर्ट पर ये तीन छूटें मिल रही हैं, तो एक छूट मिलकर के क्या बनेगी वो बताना है। देखिएगा सबसे पहली छूट है मेरे पास तीस परसेंट की, इसे जब मैं सरल करूंगा तो तीस परसेंट का मतलब बटे में सौ होता है, तो एक जीरो से एक जीरो कटेगा तो ये तीन बट्टे दस हो गया, ठीक है। दूसरी छूट है पच्चीस परसेंट की, पच्चीस परसेंट का मतलब पच्चीस परसेंट का मतलब बटे में सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, मतलब एक बट्टे चार। तीसरी छूट है पंद्रह परसेंट की, मतलब पंद्रह परसेंट का मतलब बटे में सौ, ठीक है। पांच से कटेगा तीन बार, पांच से कटेगा बीस बार, मतलब तीन बट्टे बीस। इसका मतलब क्या हुआ कि दस रुपए की चीज पर तीन रुपए की छूट। भाई दस रुपए की चीज पर तीन रुपए की छूट, तो वो कितने बेच रहा है, सात रुपए में। भाई दस रुपए की चीज को सात रुपए में बेच रहा है, तभी तो तीन की छूट है। चार रुपए पर एक रुपए की छूट, चार की चीज को वो तीन में बेचेगा तभी तो एक की छूट है। और बीस रुपए में तीन रुपए की छूट, बीस में तीन की छूट मतलब बीस रुपए की चीज को वो सत्रह रुपए में बेचेगा। यहां तक तो सब समझ में आ गया। अब इनका मल्टीप्लाई करो, आठ सौ हो जाएगा।
इनका मल्टीप्लाई करो, सत्तर त्रिक इक्यावन, इक्यावन का सात से करोगे तीन फाइव सेवन, ये हो जाएगा। मतलब आठ सौ रुपए की चीज पर इतने रुपए की छूट है, ठीक है, इतने रुपए में बेच रहा है। चलिए अब इसको निकाल लीजिए। आठ सौ रुपए की चीज को हम इतने रुपए में बेच रहे हैं तो हमें छूट कितने की मिलेगी भाई? चार सौ तैतालीस की। आठ सौ में से इतने को माइनस कर दो, इतना ही तो बचेगा। कितने में से? आठ सौ में से। और प्रतिशत के लिए आप क्या करोगे, सौ से मल्टीप्लाई। तो देखिएगा दो जीरो से सीधा सीधा ये दो जीरो कटा दीजिए, आठ से कटाएंगे, आठ पंजे चालीस, चार बचेगा तैतालीस, फिर से आठ पंजे चालीस, तीन बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव तीस हो जाएगा, आठ त्रिक का चौबीस। अब देखो पचपन दशमलव तीन करके किस ऑप्शन में, पचपन दशमलव तीन करके एक ही ऑप्शन में, इसका मतलब सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, अनिल के वेतन में चालीस परसेंट की कमी की गई और उसके बाद उसमें चालीस परसेंट की वृद्धि की गई, उसके वेतन में अंतिम हानि परसेंट ज्ञात कीजिए। बहुत अच्छा सवाल, बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे दूं तो क्या आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, मुझे ये बता दीजिए। वैसे तो मैं ये दो हज़ार सोलह का एनटीपीसी RRB - NTPC दो हज़ार सोलह का सवाल है, क्या आप इसे कर पाओगे या नहीं कर पाओगे? बहुत अच्छा सवाल है, साधारण सा सवाल है, इसमें कोई परेशानी आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। अनिल के वेतन में पहले क्या हुआ, चालीस परसेंट की कमी, फिर क्या हुआ उसके बाद में चालीस परसेंट की वृद्धि, तो उसका वेतन में अंतिम हानि परसेंट क्या होगा? चलिए मैं आपको करा देता हूं। एक फॉर्मूला होता है ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी प्लस का ए बी बट्टे सौ, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा। ये क्या है, कमी, कमी है तो माइनस, वृद्धि है तो प्लस, पहले वाली वैल्यू ए, दूसरी वाली बी, इतना तो पता ही है। ये क्या है, चालीस परसेंट की कमी, कमी होगा तो माइनस लेंगे, ये वृद्धि है तो प्लस लेंगे। माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है। ए आपका चालीस है, बी आपका चालीस है, बट्टे में आपका सौ है, दो जीरो से दो जीरो काट दो, चार चौके सोलह, ठीक है। माइनस का चालीस प्लस का चालीस कैंसिल, माइनस का सोलह बचा, और माइनस का सोलह आने का मतलब क्या है, माइनस में आने का मतलब क्या, हानि होगा। पहला ऑप्शन सही जवाब। देखने में क्वेश्चन मुश्किल लग रहा होगा और ये तरीका कम से कम सौ बार बता चुका हूं आज तक मैं, जब से वीडियो बनाना मैंने शुरू किया है यूट्यूब पर, ये तरीका कम से कम सौ बार बता चुका हूं। जो रेगुलर वीडियो देखते होंगे हमारे, उनके लिए ये प्रश्न मुश्किल नहीं होगा, वरना जो पहली बार देख रहे हैं उनके लिए मुश्किल जरूर हो सकता है। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।